Question number ten, let A is equal to real value minus three, real values पे थ्री यूज़ नहीं करना है और बी के अंदर है रियल वैल्यूज़ माइनस वन और बी की वैल्यू जो होगी उसमें वन यूज़ नहीं करना है। Consider the function f such that a goes to b defined by function f of x is equal to x minus two by x minus three is f one one and onto, justify your answer. तो हमें बताना है कि फंक्शन जो है वन वन ऑन टू है या नहीं है और उसको हमें जस्टिफाई करना है। तो सबसे पहले हमें एफ एक्स जो दे रखा है फंक्शन वो है x minus two by x minus three और वैल्यूज़ जो पुट करनी है वो दे रखा है ए इज इक्वल टू दे रखा है रियल वैल्यूज़ माइनस थ्री, मतलब रियल वैल्यूज़ में थ्री यूज़ नहीं करना है और बी के अंदर दे रखा है रियल वैल्यूज़ माइनस वन, मतलब वन यूज़ नहीं करना है बी के अंदर। तो सबसे पहले एरो डायग्राम बनाना है, यहाँ पर ए की वैल्यूज़ आएंगी, यहाँ पर बी की वैल्यूज़ आएंगी। अब अगर मान लो यहाँ पर ए की वैल्यू हम वन पुट करते हैं, यहाँ पर रियल वैल्यूज़ पुट करनी है, तो अगर यहाँ पर वन पुट करते हैं तो यहाँ पर वैल्यूज़ पुट करनी है, तो अगर यहाँ पर वन पुट करते हैं तो हमारे पास रिजल्ट आएगा x की जगह, ये देखो x की जगह वन पुट करते हैं तो आएगा f of one is equal to one by two by one minus three is equal to, ये माइनस होगा तो माइनस वन, यहाँ पर भी माइनस थ्री में से एक गया तो माइनस टू, माइनस से माइनस हो गया कैंसिल, वन बाय टू हमें इमेज मिली। ओके, वन पुट करने पर। अब अगर मान लो यहाँ पर हम टू पुट करते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा two minus two is zero, तो ज़ीरो बन गई इमेज। ओके, अगर हम थ्री तो हम पुट नहीं कर सकते बिकॉज यहाँ पे थ्री ना बोला है, है ना। फिर हम फोर पुट कर लेते हैं तो फोर माइनस टू करेंगे तो हो जाएगा टू। फोर पुट करने के बाद इमेज बनेगी यहाँ पर टू। ओके, क्योंकि देखो four minus two, four minus three, तो फोर में से टू गया तो टू और फोर में से थ्री गया तो वन, तो हम सिर्फ यहाँ पर टू ही लेंगे। ओके, तो फोर पुट, पुट करने पर इमेज मिली हमें टू। इस तरीके से इमेज हमारी बन रही है। तो हमें यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि यूनिक डोमेन के लिए यूनिक इमेज फॉर्म हो रही है। तो यहाँ पे लिखेंगे फॉर, आगे देखा, for every unique domain, unique domain range is unique, so it's one one function. तो ये हो गया वन वन फंक्शन। अब इसे हमें जस्टिफाई करना है। जस्टिफाई करने के लिए हमारे पास होना चाहिए, अगर हमारे पास f of x one is equal to f x two हो, अगर दो डिफरेंट वैल्यूज़ पे हमारा फंक्शन सेम वैल्यू दे रहा है, तो हमें प्रूव करना होता है कि x one is equal to x two है, ये हमें मानकर चलना होता है। इसके बाद x one is equal to x two हमें फंक्शन से प्रूव करना होता है। तो देखो f of x one, x की जगह पर एक्स वन पुट कर दिया तो फंक्शन देगा x one minus two by x one minus three is equal to होना चाहिए एक्स टू पुट करने के बाद x two minus two by x two minus three. Okay, इसको सॉल्व करके हमें x one is equal to x two निकालना है। अगर x one is equal to x two आ गया तो हम कह सकते हैं ये वन वन फंक्शन है, जस्टिफाई हो जाएगा। तो यहाँ पर इसकी क्रॉस प्रोडक्ट इस तरह से ये हम क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे एक्स वन की एक्स टू के साथ, तो x one x two, x one की माइनस थ्री से तो minus three x one, minus two की इससे करेंगे तो टू, माइनस टू की इससे करेंगे तो minus two x two, minus two की माइनस थ्री से तो plus six. Okay, is equal to यहाँ पे एक्स टू की एक्स वन से करेंगे तो एक्स वन एक्स टू, फिर एक्स वन की माइनस टू से तो माइनस टू एक्स वन, फिर माइनस थ्री की इससे करेंगे तो minus three x two, minus three की माइनस टू से करेंगे तो प्लस सिक्स। ओके, अब यहाँ पर एक्स वन एक्स टू से x one x two cancel, six से सिक्स कैंसिल, यहाँ पे माइनस टू एक्स टू है, यहाँ से हम थ्री एक्स टू को शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा plus three x two minus two x two is equal to यहाँ पे माइनस टू एक्स वन है, ओके, और ये माइनस थ्री एक्स वन को इस तरफ शिफ्ट करने पर हो जाएगा plus three x one. Three x two में से टू एक्स टू को माइनस करने पर आ गया x two, okay, is equal to three x one में से टू एक्स वन को माइनस करने पर आ गया एक्स वन। तो x one is equal to x two हमने प्रूव कर दिया ये कंडीशन मान के, ये वाली कंडीशन मान के। तो हम कह सकते हैं so this is, so this is one one. अब इसका मतलब क्या होता है जस्टिफिकेशन का, वो समझो। इसका मतलब ये है अगर हमारी कोई दो डिफरेंट वैल्यू हो, दो डिफरेंट, हाँ, दो डिफरेंट वैल्यू हो और फंक्शन इक्वल रिजल्ट दे, एक्स वन और एक्स टू अलग अलग वैल्यू नहीं हो सकती, क्योंकि अगर मान लो आपके पास कोई एक फंक्शन है f x is equal to, यहाँ पे क्या फंक्शन है ये वाला, okay, x minus two by x minus three, इसमें मान लो एक्स वन की वैल्यू वन पुट कर दी, यहाँ पे हमने वन पुट की थी और एक्स टू की वैल्यू हमने टू पुट कर दी, तो क्या फंक्शन सेम रिजल्ट देगा? नहीं देगा। वन पुट करने पर अलग रिजल्ट आएगा और टू पुट करने पर अलग रिजल्ट आएगा। और मैं ये कह, अ, मैं ये कह रही हूँ कि रिजल्ट अगर सेम आ रहा है तो इसका मतलब जो एक्स वन और एक्स टू पुट किए हैं हमने वो डिफरेंट नहीं होंगे, वो एक ही वैल्यू पुट की होगी, आपने एक ही पुट की होगी या फिर दो ही पुट की होगी। दो डिफरेंट वैल्यू पे फंक्शन सेम वैल्यू नहीं देगा। तो ये हो गया वन वन। अब हमें ऑन टू देखना है, ओके। ऑन टू के लिए देखो यहाँ पे कोडोमेन है, ये कोडोमेन है और ये ही सभी की सभी इमेज भी बन रही हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे codomain is equal to range है, so this is onto function. तो ये ऑन टू फंक्शन है। अब इसकी जस्टिफिकेशन देखनी है। इसकी जस्टिफिकेशन के लिए होना चाहिए f of x is equal to y prove करना है हमें। तो हमें फंक्शन दे रखा है x minus two by x minus three, तो इससे यहाँ पे होगा ये y is equal to x minus two by x minus three. जो भी ये फंक्शन है ये हमें रिजल्ट देगा y। अब यहाँ से हमें करना है x की वैल्यू फाइंड कर लेनी है इसको सॉल्व करके, और इसमें यहाँ पर पुट कर देनी है जो भी हमें ये फंक्शन दे रखा है। x की वैल्यू यहाँ से निकाल के इस फंक्शन के अंदर पुट कर देना है, तो f x is equal to y आ जाएगा। ये आपको खुद से करना है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन हमें दे रखा है f such that real values put करने पर रियल वैल्यूज़ ही इमेज बननी चाहिए। Be defined as such that f x is equal to x की पावर फोर, ये फंक्शन दे रखा है, चूज़ द करेक्ट आंसर। तो हमें इन ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा करेक्ट है। तो सबसे पहले देखो हमें वैल्यू पुट करनी है f such that r goes to R, real value put करने पर रियल वैल्यू मिलनी चाहिए और फंक्शन है f x is equal to x की पावर फोर। तो सबसे पहले एरो डायग्राम बना लेना है। यहाँ पर रियल वैल्यू पुट करने पर रियल वैल्यू ही हमें मिलनी चाहिए। तो पहले मान लो हमने माइनस वन पुट किया, यहाँ पे x की जगह माइनस वन पुट करने पर माइनस वन की पावर फोर वन आएगा। ओके, तो माइनस वन की इमेज बन गई वन। अगर हम प्लस वन पुट करते हैं, प्लस वन पुट करने के बाद भी इमेज वन ही बनेगी। अब मान लो माइनस टू पुट किया, माइनस टू की पावर पॉजिटिव हो जाएगा, सोलह आएगा। ओके, तो माइनस टू की इमेज बनी सिक्सटीन और प्लस टू पुट करने पर भी इमेज बनेगी सिक्सटीन। तो यहाँ पर लिखेंगे for every unique domain range is not unique. अब रेंज यूनिक नहीं है, so this is not a one one function, तो ये वन वन फंक्शन नहीं है। उसके बाद हमें ऑन टू भी चेक करना है क्योंकि यहाँ पे साथ में ऑन टू भी दे रखा है। ऑन टू का मतलब होता है यहाँ पे रियल वैल्यूज़, रियल वैल्यूज़ में आएगा। देखो यहाँ पर प्लस माइन, प्लस माइनस वन भी होगा, प्लस माइनस टू भी होगा, प्लस माइनस थ्री भी होगा, प्लस माइनस फोर भी, ऐसे रूट वाली टर्म भी होंगी, बहुत सारी वैल्यूज़ होंगी। क्या सभी के ऊपर, क्या इन सभी के ऊपर एरो आ रही है? नहीं, एक तो एक पे आ गई, उसके बाद सिक्सटीन पे आ रही है, बीच की सारी वैल्यूज़ पे एरो ही नहीं बन रही, तो वो तो इमेज ही नहीं बन रही। तो कोडोमेन, ये कोडोमेन जो है रेंज के इक्वल नहीं है। तो यहाँ पे लिखेंगे हेयर कोडोमेन जो है यहाँ पे वैल्यूज होगी zero plus minus one plus minus two, root वाली टर्म्स होंगी root two root three, fraction वाली टर्म्स भी वन बाय टू इस तरीके से, और रेंज जो आ रही है वो आ रही है वन सिक्सटीन इस तरीके से। कुछ मान लो आपने रूट टू पुट किया, मान लो यहाँ पर रूट टू पुट किया, रूट की पावर फोर होगा फोर, तो हमारे पास रेंज की वैल्यूज़ को डोमेन के इक्वल नहीं हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे Range is subset of codomain, range की वैल्यू इसकी सबसेट है, so it's not onto. इस तरीके से इसका सॉल्यूशन करना है। डायरेक्टली भी हमें पता चल रहा है कि डी ऑप्शन इज द, ये जो डी ऑप्शन है is the correct answer. Question number 12 में दे रखा है F such that real values put करने के बाद रियल वैल्यूज ही मिलनी चाहिए, be defined as f x is equal to three x. ये फंक्शन दे रखा है, चूज द करेक्ट आंसर। तो यहाँ पर लिखेंगे f such that real values पे रियल वैल्यू आ रही है और फंक्शन जो है f x is equal to three x है और इनमें से हमें करेक्ट आंसर बताना है। तो सबसे पहले एरो डायग्राम बनाना है और यहाँ पर रियल वैल्यूज़ पुट करने पर रियल वैल्यूज़ ही मिलनी चाहिए। इस तरीके से हमारा Relation है। तो अगर मान लो यहाँ पर वन पुट करते हैं, वन पुट करने पर इमेज बन रही है थ्री, फिर टू पुट करने पर इमेज बनेगी सिक्स, मान लो माइनस वन पुट किया तो इमेज बनेगी माइनस थ्री, फिर मान लो वन बाय थ्री पुट किया तो इमेज बनेगी वन, एक्स की जगह वन बाय थ्री पुट करेंगे तो यहाँ पर देखो इस तरीके से three into one by three, three three से हो जाएगा कैंसिल, तो इमेज बन गई वन। ओके, तो यहाँ पर for every unique domain unique image is formed, तो यहाँ पे लिखेंगे for every unique domain range is unique, so this is one one, ये वन वन फंक्शन है। अब ऑन टू चेक करना है, तो ऑन टू चेक करने के लिए देखो अगर हम डोमेन में कोई भी वैल्यू पुट करते हैं तो यहाँ पर रियल वैल्यूज ही आ रही हैं। मान लो आपने यहाँ पर रूट टू पुट कर दिया डोमेन में, okay, real value root two put कर दी तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री रूट टू, वो भी रियल वैल्यू होती है। तो मतलब इसमें कोई भी वैल्यू आप पुट करते जाओ तो सभी रियल वैल्यू यहाँ पर मिल सकती हैं। अगर x की जगह पर हम ज़ीरो पुट करते हैं, ज़ीरो पुट करने पर इमेज भी बनेगी ज़ीरो, तो ये जो रिज़ल्ट आया है ये सारी की सारी रियल वैल्यूज़ ही मिलेंगी। तो यहाँ पर लिखेंगे जो कोडोमेन है, कोडोमेन है उसमें होंगी सभी रियल वैल्यूज़ और रेंज के अंदर जो भी वैल्यूज़ आ रही हैं वो भी सभी रियल वैल्यूज़ आ रही हैं। कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं मिलेगी आपको जो कि हम यहाँ से, कहाँ से, यहाँ से, ओके, कोडोमेन में हम गेट ना कर सकें इस फंक्शन से रियल वैल्यू पुट करके। तो यहाँ पर लिखेंगे range is equal to codomain है, तो दिस इज ऑन टू, तो ये ऑन टू फंक्शन है। तो ये ऑप्शन ए, ये जो हमारा option A is the correct answer और ये बाइजेक्टिव भी है।